अगला सवाल प्रभू ने पूछा है नमस्कारम सत्कुरू कल आपने देवी देवताओं को साधन बताया जब मैं किसी साधन का इस्तमाल करता हूँ तब वे मेरी किसी इंद्रिय की शमता बढ़ाते हैं मैं पांच इंद्रियों से परे किसी चीज का बोध नहीं पा सकता तो मैं किसी देवता जैसे साधन का उप्योग कैसे करूँ जो शायद उस आयाम के मेरे अनुभव को उचा उठाते हैं जिसका मैं इस समय बोध ही नहीं कर सकता नहीं नहीं पहले मौझूदा बोध को उचा उठाईए चश्मा पहनिए आपको बेहतर दिखाई देगा हां अगर आप बस एक छोटा सा अद्रिश्य कॉंटाक्ट लेंस पहनते हैं तो अचानक दुनिया साफ दिखने लगती है बस यही करना है किसी देवी देवता से इस दिरिश्टी कॉंट के साथ मत जुड़िये के मैं ये पाना चाहता हूँ या वो पाना चाहता हूँ कुछ लोग ऐसा करते हैं पर ये तरीका ठीक नहीं है सरल तरीका ये है अगर देवता अच्छे से प्राण प्रतिश्टित किये गए है अच्छे तरीके का मतलब ये है कि हर देवता आम तोर पर खास उदेश्य के लिए प्रतिश्टित किया गया है हमारे पास ध्यान लिंगा है वे ध्यान के लिए हैं वहां रो ये मत वहाँ ये मत कहिए, ध्याने लिंगा, मेरी आर्थिक स्थिती अच्छी नहीं है, प्लीज, वे बस ऐसे बैठे रहेंगे, क्यूंकि वे आर्थिक स्थिती नहीं समझते, उन्हें फर्क नहीं पड़ता, क्यूंकि वे खाते नहीं, वे कुछ नहीं करते, उनके लिए आर्थिक स्थिती का कोई मतलब नहीं, फिर आप देवी के पास जाते हैं, वहाँ आप रू सकते हैं, क्यूंकि देवी को इन चीजों की ज़रुवत है, वो समझती हैं, अलग अलग चीजें अलग अलग काम के लिए बनाई गई हैं, आज कल की संस्कृती में शायद सब कुछ खिचडी बन चुका है, लोग सोचते हैं कि मंदर मंदर होता है, ऐसा नहीं है, मैं कुछ ऐसे मंदरों के बारे में कुछ समझाने की कोशिश करता रहा हूँ, जने लेकर विवाद हैं, यहाँ पर कुछ पुरुष विरोध कर रहे हैं, कि हम देवी भैरागी ने क्यूं नहीं बन सकते, सिर्फ स्त्रियां ही मंदर की देखरे क्यूं कर रही हैं, सिर्फ उन्हें ही ये सौभागी क्यूं मिला है, ये लिंग भेद है, ये ऐसा ही है, क्योंकि देवी इसी तरह प्राण प्रतिश्टत की गई है, देवी को अपने आसपा स्त्रियां चाहिए, ये उनके लिए जरूर खास उदेशे के लिए प्राण प्रतिश्टित करने का मतलब है, प्रतिश्टापन अलग-अलग तरह के होते हैं, कुछ प्रतिश्टापन ऐसे होते हैं, जो सिर्फ गुंजाय मान होते हैं, वे कोई फर्क नहीं करते, जैसे सूरी कुंड में ऐसे ही लिंग हैं, वे कोई फर एक भेंस को भी कुंड में डाल दें, तो उन्हें पता नहीं चलेगा, वे वो ही चीज करेंगे, क्योंकि वे प्रकाश की तरह हैं, प्रकाश है, आप पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, देख सकते हैं, आप जो चाहे कर सकते हैं, उन्हें परवा नहीं है, प्रकाश बस फैलता ह तो उनकी प्राण प्रतिष्ठा ऐसी है कि उन्हें कोई फर्क या उनमें विवेक नहीं है पर ध्यान लिंगा देवी इन्हें अलग तरह से बनाया गया है उनमें विवेक है अब मैं जो कह रहा हूँ उसे शाब्दिक अर्थों में मत लीजे जब आप मंदिर में जाते हैं तो देवता जानता है कि आप कौन है जानना यानि यह नहीं कि वे आपका या आपके पिता का नाम जानते हैं अमें फर्क नहीं पड़ता मैंने आपके पिता का नाम कभी नहीं पूछा जब मैं अपने पत्नी से शादी करने वाला था तब मैंने उससे ये नहीं पूछा तुम्हारे पिता का नाम क्या है मेरे पिता चंबित हुए थे कि उसके पिता का नाम जाने बिना तुम उससे शादी कर रहे हो मैंने कहा मैं बस उस लड़की से शादी कर रहा हूँ तो कुछ लोग हैं जो पिता का नाम और संपत्ती जाना चाहते हैं उनकी आर्थिक और समाजिक स्थिती जानना चाहते हैं क्योंकि वे किसी और चीज से शादी कर रहे है तो हमने कई तरीकों से देवता को आपको पहचानने की काबिलियत दी है इसे बहुत ही सुक्षम जटल तरीके से किया गया है ताकि वे किसी को भी उनकी उर्जा स्थिती के अनुसार वर्तमान जीवन स्थर के अनुसार या विकास स्थर के अनुसार पहचान लेते हैं उस तरह से पर ऐसे दूसरे देवता हैं जो दक्षन भारत में बहुत आम हैं जो शायद आज उत्तर में खो गए हैं जैसे कुल देवता होते हैं या कुल देवियां होती हैं जिसका मतलब है एक खास देवता को एक खास कुल के लिए बनाया जाता है कुल यानि जाती का एक चोटा सा हिस्सा उस कुल के वंश का नक्षा लेकर उस देवता को सिर्फ उसी वंश की मदद करने के लिए प्राण प्रतिष्थित किया जाता है इसे लिए गाउं में जगड़ा होता है क्योंकि दो कुल या जाती के बीच शादी का मतलब है कि उनका अपना देवता नहीं रहेगा, वे जाती से बाहर हो जाएंगे, वैसे अब ये सामाजिक मुद्दा बन चुका है और भद्दा हो गया है, ये एक अलग बात है, पर वाकई ये इसी समझ पर आधारित है, क्योंकि एक उर्जा रूप बनाया गया था जो उस वन्ष की सूचना का ध्यान रखता था, अगर कोई अलग कुल से आता है, तो देवता उतर नहीं देंगे, ये चीजें बहुती वैग्यानिक तरीके से अलग-अलग उदेशियों के लिए की गई थी, आज भी कई शांदार प्रक्रियाएं हैं, पर ज्यादतर खत्म ह हो चुकी हैं, तो अब वैश्विक चीजें बनाना बहतर है, जो वन्ष पर आधारत नहों, बलकि व्यक्ति के उर्जा के विकास पर आधारत हो, हम यही कर रहे हैं, इसलिए ये नए मंदिन हैं, जो आपको वन्ष से नहीं पहचानेंगे, आपको कुल से नहीं पहचानेंग बलकि आपकी मौजूदा स्थिती से पहचानेंगे, तो दोनों ही चीजें प्राचीन काल से होती आ रही हैं, पर ज्यादतर मंदिरों को वन्ष के लिए बनाया गया था, क्योंकि लोग उसी में पैसा लगाते थे, वे अपने शेहर में अपने कुल के लिए एक खास मंदिर चाहते थे ताकि उनका कल्यान हो, कुछ को सभी की भलाई के लिए बनाया गया था, इसलिए उनके नाम अलग-अलग होते थे, इसे ऐसे समझते हैं, मान लीजे यहां एक मर्यम्मन का मंदिर है, एक खास कुल के लिए उसका एक उपनाम होगा, पर मान लीजे कोई दूसरा मं म시면दिर जैसे काशी विश्वनाथ ये विश्वनाथ हैं, यानि पूरी दुनिया के लिए, वे आपको वंश से नहीं पहचानते हैं, वे आपको उर्जा के और विकास के अर्थों में आप फिलहाल जो हैं, उससे पहचानते हैं, उसी तरह ध्यान लिंगा आपके वंश को नह पैचानेंगे, उन्हें परवा नहीं कि आप अपनी मा के गर्ब से आए या आस्मान से गिरे, क्योंकि हम नहीं सोचते कि मा के गर्ब से आने में या आस्मान से गिरने में से कोई तरीका बेहतर है, आप कैसे आएं, इसका महत्वर नहीं है, आप अभी कैसे हैं, यही माइने र विकास की बात करते हैं, तो आप वहाँ अपने बोध को बढ़ाने नहीं जाते, वहाँ एक प्रक्रिया करनी होती है, आप बस वो प्रक्रिया कीजे, आप शायद विकसित हो जाएं, ओ, तु कुछ पक्का नहीं है, ऐसा नहीं है, ये इस पर निर्भर करता है कि आप कहाँ हैं, उसी हिसाब से ये आप को विकसित करेगा, अगर आपका ऐसा विकास हो जाए, जिसके लिए आप तयार नहीं हों, तो विश्वास कीजे आप पागल हो जाएंगे, दिमाग तूर जाएगा, अगर आपने वो चीजे देखी होती ही जो मैंने बच्चमन में देखी थी, तो आप मैंसे कई अपना मानसिक संतुलन खो बैठते, क्योंकि मैंने हर तरह की चीजे देखी थी, और मैं ऐसे बैठता था, और मेरे आसपास के लोग भी ये सोचते थे, कि मुझे कोई मानसिक रोग तो नहीं, क्योंकि मैं इस तरह से हर तरह की असंभव चीजें देखता था, तो अगर आप कुछ ऐसा देखने का बोध विकसित कर लेते हैं, जिसके लिए आपकी मानसिक और उर्जा संरचना तयार नहीं है, तो आप बिखर जाएंगे, तो आपको किसी खास स्तर के बोध के पीछे नहीं भागना चाहिए, आप बस जाकर प्रक्रिया कीजे, देवता ऐसे बनाए गए हैं, कि उनकी बुद्धी आप से उंची है, आप उन्हें अपने साथ काम करने दीजे, आप बस वो साधना करें जो तै की गई है, यही तरीका है, यही कोड है, साधना कीजे, देखते हैं, आप कहां तक पहुंच पाते हैं, यह इस से तै होगा कि आप कौन हैं?